कहते हैं हरि अनंत हरि कथा अनंता। हिंदू धर्म में कार्तिक महीना भगवान विष्णु की अनंत लीलाओं की महिमा का गुणगान करता है। भगवान विष्णु को सभी महीनों में से कार्तिक मास सबसे ज्यादा पसंद है। कार्तिक के महीने को damodar maas भी कहा जाता है। इसके पीछे भगवान श्री कृष्ण की एक लीला कथा जुड़ी है। क्या है वो कथा, चलिए जानते हैं। इस कथा का वर्णन अनेकों पुराणों में भी किया गया है। दरअसल कुबेर के दो बेटों की करनी से नाराज होकर नारद मुनि ने उन्हें श्राप दिया और श्राप देकर कुबेर के दोनों बेटों को पेड़ बना दिया था। कुबेर के दोनों बेटों ने श्राप पाने के बाद वर्षों कड़ी तपस्या की और देवऋषि नारद के इस श्राप से मुक्ति पाने के लिए भगवान से मनोकामना की। इसके बाद श्री कृष्ण ने द्वापर युग में जन्म लिया और बाल रूप में वो गोकुल आ गए। अपने बाल रूप में श्री कृष्ण खूब शरारतें करते, यशोदा मैया को खूब सताते। एक दिन यशोदा मैया ने श्री कृष्ण की नटखट शरारतों से तंग आकर उन्हें घर के बाहर ले जाकर ऊखल से बांध दिया और माँ यशोदा अंदर चली गई। तब पास में श्री कृष्ण ने देखा कि कुबेर के दोनों पुत्र श्रापित वृक्ष बन खड़े हुए थे। श्री कृष्ण ने अपनी लीला दिखाई और अपनी कमर से बंधे ऊखल को खींचते हुए इन दोनों वृक्षों के बीच ले गए और कस के ऊखल को आगे की ओर खींचा। जैसे ही श्री कृष्ण ने ऊखल को कसकर खींचा, वो दोनों वृक्ष धड़ाम से गिर पड़े और उसमें से दो दिव्य पुरुष प्रकट हुए और उन्होंने श्री कृष्ण को हाथ जोड़कर प्रणाम किया, अपनी गलती की क्षमा याचना मांगी। इसके बाद वो दोनों वापस अपने लोक चले गए। इस तरह ये लीला ऊखल बंधन लीला कहलाई और कार्तिक माह को दामोदर माह इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये लीला कार्तिक मास में हुई थी। दामोदर का अर्थ होता है पेट से किसी चीज को बांध देना। श्री कृष्ण के ऊखल से बंधे होने के कारण उनका नाम दामोदर पड़ा और कार्तिक के महीने को दामोदर के नाम से पूरे देश में जाना जाने लगा।